हेलो फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे मटर पनीर की साही सबजी ये हमने एक कटोरी मटर ली है जिनको हमने एक विसलानी तक बॉयल कर लिया है थोड़ा नमक डाल कर चार टमाटर लिये हैं दो हरी मिर्च जिनको हमने मिक्सी में पीछ लिया है ये है अदरक लहसुन और प्याज का पेश्ट इसके लिए हमने चार प्याज लिए है बीस कली लहसुन की लिए है और एक इंच अदरक का टुपडा लिया है इनको भी हमने बारिक पीस लिया है ये 200 ग्राम पनीर है ये हमने घर पर बनाया है इसकी वीडियो देखने के लिए आप आई बटन पर जा कर देख स जाएगा इससे पनीर बड़ा अच्छा बनता है कड़ाई में हम दो चम्मच सर्सों का तेल डालेंगे तेल गरम हो चुका है अब इसमें आधी चम्मच जीरा डालेंगे इसमें हम प्याज लैसुन अदरक का पेश्ट डालेंगे और इसको दो मिर्ट तक भूनेंगे प्यार्ज का पेश्ट भून चुका है अब इसमें हम मसाले एड करेंगे आधी चम्मच मिर्च डालेंगे आधी से थोड़ी हल्दी डालेंगे आधा चम्मच धनिया डालेंगे आधा चम्मच नमक डाल रहें नमक अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं अब इसको थोड दालेंगे और इसको अच्छे से भूनेंगे, मसाला भून चुका है, ये तेल छोड़नी लगा है, इसको हमने मीडियम हाई फ्लेम पर भूना है, इसको भूनने के लिए 8-10 मिंट लगे हैं, अब इसको साही बनाने के लिए इसमें हम दो चम्मच मलाई एड़ करेंगे, इसको भी हम दो मिंट के लिए भून लेंगे, मलाई भी भून चुकी है, और मलाई अपना गी छोड़नी लगी है, अब इसमें हम दो चम्मच मटर पनीर का मसाला एड़ करेंगे, अब इसको एक मिंट के लिए भूनेंगे, मसाला भून चुका है, अब इसमें हम एक ग्लास पानी अड़ करेंगे, इसे अच्छे से mix करेंगे अब इसमें मटर डालेंगे ये मटर हमने पहले से उबाल रखिया इनको अच्छे से mix करेंगे इसमें उबाल आने के बाद पनीर डालेंगे इसमें उबाल आ गया है अब इसमें हम पनीड डालेंगे इनको धीरे धीरे से मिलाएंगे और गैस को सीम करके पाँच मिन्ट के लिए उबलने देंगे पाँच मिन्ट हो चुके हैं और सबजे बनकर तैयार हैं अब इसमें हम धनिया एड करेंगे गैस को बंद कर देंगे और इसको हलके हाथ से मिक्स करेंगे अब इसको हम एक बावर में निकालेंगे लीजिए हमारी स्टर पनीर की साही सबजी बनकर तयार है अगर आपको हमारी रेशी भी पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और सेर कीजिए थेंक यू